तृतीय वर्ष विज्ञान के सभी विद्यार्थियों का उनकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की कक्षा में स्वागत है। आज हम इसके अंतर्गत अशुद्ध तेलों और वसा के शुद्धिकरण के बारे में अध्ययन करते हैं। पिछले टर्न पे हमने ऑयल और फैट के निष्कर्षण के बारे में विस्तृत रूप से अध्ययन किया था। इन सभी विधियों के जो पिछले टर्न पे हमने बात की थी, उन सभी विधियों से जो तेल प्राप्त होते हैं या फैट मिलती हैं, उनमें कई प्रकार की अशुद्धियाँ होती हैं, जिनके कारण उनमें दुर्गंध आती है और उनका स्वाद भी अच्छा नहीं होता है। निलंबित या कोलाइड पदार्थ, मुक्त फैटी एसिड, कलर्ड और अन्य प्रकार की अशुद्धियाँ इसके अंदर उपस्थित होती हैं। उच्च गुणवत्ता वाले वसा जैसे लॉर्ड में भाप प्रवाहित करके निलंबित अशुद्धियों को कोएगुलेट कर लिया जाता है। उसके पश्चात इन्हें छानकर अलग कर लिया जाता है। वनस्पति तेलों को शुद्ध करने के लिए विभिन्न विधियाँ प्रयुक्त की जाती हैं। सबसे पहले उनको पहला जो है वो हम छानना लेते हैं। छानने के लिए तेलों को किसी भी स्यंदक जैसे यानी कोएगुलेट करने वाला पदार्थ की उपस्थिति में, जैसे सिट्रिक एसिड की उपस्थिति में भाप प्रवाहित की जाती है। जब भाप प्रवाहित की जाती है तो कोलाइडल जो अशुद्धियाँ होती हैं वो कोएगुलेट हो जाती हैं और उनका नीचे बैठ जाती हैं या स्कंदन हो जाता है, उनको छान कर अलग कर लिया जाता है। दूसरा है साबुनीकरण या सपोनिफिकेशन या क्षार शुद्धिकरण। सोडियम हाइड्रोक्साइड के द्वारा मुक्त वसा अम्लों को सोप के रूप में अलग कर लिया जाता है। इस हेतु तेल तथा क्षार को 90 डिग्री सेंटीग्रेड पर हिलाया जाता है, जिससे मुक्त वसा अम्लों का साबुनीकरण हो जाता है। कुछ देर रखने पर साबुन व इसके साथ अन्य रंगीन व निलंबित अशुद्धियाँ नीचे बैठ जाती हैं। इसके बाद साबुन की परत को अलग कर लिया जाता है और शुद्ध तेल को जल द्वारा धोकर निर्वात में गर्म करके सुखाया जाता है। इसके पश्चात रंगीन अशुद्धियों को अलग करने के लिए मुल्तानी मिट्टी के साथ अभिक्रिया करवाई जाती है। उसके पश्चात एक परसेंट मुल्तानी मिट्टी के विलयन के द्वारा भी इसको अभिकृत करवाकर छान लिया जाता है। अब हम इस तरह से हमें शुद्ध तेल की प्राप्ति होती है। अब हम वसा और तेलों की संरचना और संगठन के बारे में बात करते हैं, चाहे एनिमल फैट हो या वेजिटेबल फैट।
या Oils दोनों की रासायनिक संरचनाएं समान होती हैं। इनके अंदर ग्लिसरॉल व लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक एसिड के ट्राइएस्टर होते हैं, यानी ग्लिसरॉल को के ट्राइएस्टर को हम ट्राइग्लिसराइड्स या ग्लिसरॉइड्स कहते हैं। ये ट्राइएस्टर के तीनों एल्किल समूह समान होते हैं, तो इसे सरल ग्लिसरॉइड और यदि अलग-अलग होते हैं तो इसे मिश्रित ग्लिसरॉइड कहते हैं। ग्लिसरॉल तीन मॉलिक्यूल फैटी एसिड के रिएक्ट होकर ट्राइग्लिसराइड बनाते हैं। प्राय जितने भी प्राकृतिक वसा और अम्ल मिश्रित ट्राइग्लिसराइड होते हैं, ज़्यादातर इनमें सम संख्या में कार्बन परमाणुओं की संख्या होती है, यानी इनके साथ इनमें जो प्रयुक्त फैटी एसिड होते हैं उनमें even number of carbon atom present होते हैं, जैसे 14, 16, 18 कार्बन परमाणु उपस्थित होते हैं। श्रृंखला संतृप्त या असंतृप्त एक या दो डबल बॉन्ड भी इसके अंदर उपस्थित हो सकते हैं। तो इस आधार पर इन्हें सैचुरेटेड या अनसैचुरेटेड फैट कहते हैं। जिनमें सभी सैचुरेटेड ग्रुप होते हैं उन्हें सैचुरेटेड फैट, और जिनमें साथ में अनसैचुरेटेड ग्रुप होते हैं उन्हें अनसैचुरेटेड फैट कहते हैं। कुछ फैटी एसिड्स के उदाहरण जो हैं वो हैं capric acid, lauric acid, myristic acid, palmitic acid and stearic acid. आपको स्क्रीन पर इन सब के फॉर्मूले दिखाई दे रहे हैं। कैप्रिक एसिड के अंदर C H two whole eight है, लॉरिक एसिड के अंदर C H two whole ten, इसी तरह से मिरिस्टिक एसिड के अंदर C H two whole twelve और पोमेटिक एसिड के अंदर C H two whole fourteen, stearic acid के अंदर C H two whole sixteen होता है। अनसैचुरेटेड फैट के अंदर मुख्य रूप से ओलिक एसिड और लिनोलिक एसिड होते हैं। Myristic acid, palmitic acid, stearic acid saturated fat है और oleic acid, linoleic acid, elaidic acid ये सब अनसैचुरेटेड हैं। डबल बॉन्ड जहाँ पर प्रेजेंट है वहाँ पर इनमें सिस और ट्रांस आइसोमरिज्म पाई जाएगी। यदि सिस आइसोमरिज्म है, जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, ओलिक एसिड में दोनों बल्कि ग्रुप एक साइड है और दोनों हाइड्रोजन एक साइड है, तो इसकी जो संरचना है वो सिस है। जब सिस संरचना होगी तो वो ओलिक एसिड होगा और यदि ट्रांस संरचना होगी तो वो इलेडिक एसिड होगा। लिनोलिक एसिड में सिस कॉन्फ़िगरेशन पाया जाता है, ये आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से जो फैटी, ये विभिन्न प्रकार के फैटी एसिड है जो कि पाए जाते हैं।
अब हम वसा और तेलों के संगठन की बात करते हैं। वसा व तेलों का संगठन जो है वो ये मिक्स्ड ग्लिसरॉइड, ज़्यादातर जो फैट्स हैं वो मिक्स्ड ग्लिसरॉइड है। मिक्स्ड ग्लिसरॉइड का मतलब कि तीनों कार्बन जो कि ग्लिसरॉल्स के हैं, उनके तीनों कार्बन के हाइड्रोक्सिल ग्रुप का जो हाइड्रोजन है वो अलग-अलग फैटी एसिड के मॉलिक्यूल से, अलग-अलग प्रकार के फैटी एसिड के मॉलिक्यूल से रिप्लेस होता है। तो इस कारण से उन्हें हम मिक्स्ड ग्लिसरॉइड्स कहते हैं। जो मिक्स्ड ग्लिसरॉइड है इनमें ज़्यादातर दो से तीन वसा अम्ल उपस्थित होते हैं। तो कुछ सामान्य वसा अम्ल और तेल के प्रतिशत संगठन की बात करते हैं। जैसे मूंगफली का तेल है, मूंगफली के तेल के अंदर six to fourteen percent palmitic acid है, two to seven percent stearic acid है, forty six to seventy two percent oleic acid है, thirteen to thirty eight percent linoleic acid है। कपास के तेल में pomelic, palmitic acid seventeen to twenty nine percent है, stearic acid one to four percent है, oleic acid thirteen to forty four percent है और linoleic acid thirty three to fifty eight percent है। कोकोनट ऑयल में palmitic acid seventeen to twenty nine percent है, stearic acid one to four percent, oleic acid thirteen to forty four percent और thirty three to fifty eight percent linoleic acid पाया जाता है। सूर्यमुखी के तेल में palmitic acid two to ten percent, stearic acid one to six percent, oleic acid seven to forty two percent और linoleic acid fifty five to eighty percent होता है। इसी प्रकार से सोयाबीन ऑयल की आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, बटर की देख सकते हैं और मैन जो मानव वसा है उसके बारे में भी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से सभी ऑयल्स का जो प्रतिशत संगठन है वो अलग-अलग है और खा जो बेस्ट जो खाद्य ऑयल माने जाते हैं उनमें मूंगफली का तेल है और सरसों का तेल कुछ एरिया में खाया जाता है, पर मूंगफली का तेल जो है वो बेस्ट माना जाता है क्योंकि इसमें कंपेरेटिवली ओलिक एसिड की मात्रा ज़्यादा होती है। अब हम ऑयल और फैट के परसेंटेज कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं। परसेंटेज कंपोजिशन में या प्रतिशत संगठन की बात करने के पश्चात अब हम इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं। भौतिक गुण या फिजिकल प्रॉपर्टीज़ सामान्य ताप पर आप सभी ने देखा हुआ है कि सामान्य ताप पर जो ऑयल एंड फैट है वो या तो लिक्विड होते हैं या क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं। ठोस अवस्था में ये रंगहीन, गंधहीन और स्वादहीन होते हैं। इनमें किसी भी प्रकार की गंध नहीं पाई जाती। जो भी इनके अंदर स्मेल होती है वो बाह्य पदार्थों के मिलने से होती है या अशुद्धियों के रूप में बाह्य पदार्थों की उपस्थिति के कारण होती है। जैसे उदाहरण के तौर पर मक्खन, ताज़ा मक्खन बिल्कुल कलरलेस होता है, परंतु जब उनके अंदर हल्का सा पीला कलर होता है तो थोड़ा सा कैरोटीन पिगमेंट उसके अंदर उपस्थित होता है। और क्रीम के बैक्टीरिया द्वारा पकने के कारण उनके अंदर स्वाद उत्पन्न होता है। तेल और वसा जल में अविलेय होते हैं, जल से हमेशा हल्के होते हैं और जल के ऊपर तैरते रहते हैं। ऑयल एंड फैट हमेशा सभी ऑर्गेनिक नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में सॉल्युबल होते हैं, जैसे ether, acetone, benzene, chloroform, carbon tetrachloride, carbon disulphide, सब के अंदर ये सॉल्युबल होते हैं। साबुन, जिलेटिन और पायसीकृत या इमल्सीफायर सब्सटेंस की उपस्थिति में ये पायस या इमल्शन बनाते हैं और इनकी ऊष्मा और विद्युत चालकता अत्यंत कम होती है, यानी ये सब bad conductor of heat and electricity होते हैं और एनिमल के लिए, एनिमल के शरीर में ये अति उत्तम ऊष्मा और विद्युत रोधी का काम करते हैं। इन, ये इनमें विद्युत चालकता बहुत कम होने के कारण ऊष्मा रोधी और अति उत्तम ऊष्मा और विद्युत रोधी होने के कारण और इसके अलावा ये लंबे समय तक रिजर्व फूड के रूप में बॉडी में उपस्थित होते हैं और ये शरीर के अंदर रिजर्व फूड का काम करते हैं और हमारे शरीर में एक उत्तम स्नेहक के रूप में कार्य करते हैं। सभी बोन्स के आस, बोन्स के घर्षण को बचाने का मेन काम करते हैं और किन्हीं परिस्थितियों में जब प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट बॉडी को अवेलेबल नहीं होता तो उस समय ये पदार्थ शरीर के लिए रिजर्व फूड के रूप में काम करते हैं और ये उस समय काम आते हैं। तो इस तरह से ये हमने इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करी और इनके संगठन के बारे में जाना। अब हम इनके रासायनिक गुणों के बारे में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। अब इसको देखती हूँ। अभी।